नमस्कार मैं हूँ सिल्पिसेन और आप देख रहे हैं नवोदर प्लस टाइम्स आएए डालते हैं नजर आज की इस खबर पर जब से जनपद ललितपुर में पुलिस अदीक शक्त प्रमोत कुमार ने कारभार गर्ण किया है अब से उनके निर्देशन में जनपद की पुलिस अपराद एवं अपराधियों के खिलाफ काफी सक्रिये नजर आ रही है आपको बता दें कि पिछले दनों जनपद ललितपुर के जाकलौन में एक पैट्रॉल पंप पर दो बदमासों ने करमचारियों को घायल कर लूट की घटना को अन्जाम दिया था जिसमें जनपद पुलिस ने बीती रात पुलिस मुटवेड में पैट्रॉल पंप पर लूट की घटना को अन्जाम देने वाले एक आरोपी को पुलिस मुटवेड में घायल कर गरफतार कर लिया है तो बहीं दो आरोपी अधेरे का फायदा उठा कर भागने में सफल हो गए हैं इस मुटवेड में दो पुलिस करमी भी घायल हुए है प्राप्त जानकारी के अनुसार बताया जा रहा है कि पिछले दनों जाकलोन कस्वे के निकट इस्थित महर बाबा पैट्रॉल पंप पर मॉटर साइगल सवार असलह धारी दो वदमासों ने पंप पर काररत दो करमचारियों को मारपीट कर घायल कर दिया था और लाखों रुपई की नगदी लूट कर भाग गए थे इस मामले को पुलिस अधीक्षक ने बेहत गंभीरता से लेते हुए एसोजी सहेत कई टीमों को लूट की गटना के अनावरण हेतु लगाया था बीती बुदवार की राथ पुलिस को मुखविर से सूचना मिली कि उपरोक्त कांड के आरोपियों की मौजूदगी राजगाट रोट के पास इस्थित है सूचना मिलते ही पुलिस हरकत में आई और इनका पीछा किया तो मौटर साइकल पर तीन बदमास पुलिस को देख भागते हुए नजर आए भागते समय बदमासों की मौटर साइकल असंतुलित होकर गड़े में गर गई बदमासों ने अपने आपको पुलिस से घरता देख पुलिस पर फायरिंग सुरू कर दी जिसमें दो पुलिस कर्मी घायल हो गए घायल पुलिस कर्मियों में आमित पाठक और देविंदर यादब सामिल हैं जबाब में पुलिस ने भी बदमासों पर फाइरिंग शुरू कर दी पुलिस की जवाबी फाइरिंग में एक बदमास के पैर में गोली लगी जिससे भैग खायल हो गया और बाकी के दो अंधेरे का फायदा उठा कर भागने में सफल हो गए गायल आरोपियों की पैचान दरजेंदर यादब निवासी थाना कोतबाली लिलितपुर के रूप में हुई है दोनों गायल पुलिस कर्मियों सहित आरोपी को जिलाच के सालह पहुचाया गया है जहां उनका इलाज चल रहा है रात में ही पुलिस अधीक शक प्रमुत कुमार भी गायलों का हालचाल जानने के लिए अस्पताल पहुच गए थे जहां उन्होंने बताया कि दौनों फरार आरोपियों की धरपकड़ के लिए पुलिस ने प्रयास तेश कर दिये है सभी आरोपी जल्द पुलिस की गरप्त में होंगे नबोधाय प्लेस टाइम्स के लिए ललितपुर से नासिर मीडिया की रिपोर्ट फाही में इनकी बाइक संभवता बिस बैलन्स होने के से गिर गई जब इनको देखा गया तो उसमें तीन बदमाश सवार्थ है यह इन लोगों ने अपनी तरफ से फाइरिंग स्टार्ट कर दी पुलिस की तरफ से भी फाइरिंग हुई प्रास फाइरिंग में एक जो बदम तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृप्या अब कर दीजिए लेटेस्ट न्यूस के नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकन पर क्लिक कीजिए